नमस्कार दोस्तों, मैं हूं कुंदन और आप देख रहे हैं बिहार का number one channel crash education. दोस्तों, आप बहुत दिन से सुन रहे होंगे कि बिहार बोर्ड मैट्रिक का कॉपी का जो मूल्यांकन है खत्म होने के कगार पर है और कल के न्यूज़ में आपने सुना होगा कि Bihar board matric result, matric का कॉपी जो है समाप्त हो चुका है उसका मूल्यांकन। लेकिन वहाँ पर जब रिजल्ट आने की बात होती है तो आज के पेपर में निकल कर आया है कि बिहार बोर्ड मैट्रिक का जो रिजल्ट है अभी नहीं आएगा, बल्कि अब भी बहुत देर लगेंगे बिहार बोर्ड मैट्रिक के रिजल्ट आने में। तो वो कैसे देर लगेंगे वो मैं इस video के माध्यम से आपको बताऊंगा और आज के पेपर में जो खबर निकली है आपको चौंका देगा। जी दोस्तों, यह जो आज का खबर निकला है आपको चौंका देने वाला खबर है। तो देखिए, हम आपको ले चलते हैं उस न्यूज़ पे जो न्यूज़ आज पेपर में निकल कर आई है। तो दोस्तों, इससे पहले हम आपसे कहना चाहेंगे कि अगर आप मेरे चैनल पे नए हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर साथ में बेल आइकन को प्रेस कर लीजिएगा, ताकि बिहार बोर्ड की तरफ से अगर कोई भी लेटेस्ट अपडेट निकल कर आती है तो सबसे पहले उसका नोटिफिकेशन आप तक पहुँच जाए। तो देखिए, यहाँ पर लिखा हुआ है दोस्तों कि अंक नहीं भेजने से रिजल्ट में अड़ंगा। कहने का मतलब कि अंक जो है मार्कशीट, यानी कि डिटेल से देखिए इस न्यूज़ को क्या लिखा गया है। यहाँ पे लिखा गया है कि मैट्रिक परीक्षा 2020 के रिजल्ट में प्रैक्टिकल परीक्षा का अंक नहीं भेजे जाने के कारण अड़ंगा लग गया है। यानी कि आप लोगों ने हाई स्कूल कहते हैं, हाई स्कूल में आप लोगों ने प्रैक्टिकल का एग्ज़ाम दिया होगा जो साइंस और एसएसटी का होता है, सामाजिक विज्ञान और विज्ञान का होता है, 20-20 नंबर के होते हैं। तो 20-20 नंबर के जो प्रैक्टिकल एग्ज़ाम होते हैं उसका अभी तक जो रिजल्ट है, उसका जो अंक है अभी तक बिहार बोर्ड ऑफिस में नहीं भेजा गया है, जिसके कारण बिहार बोर्ड रिजल्ट में देर हो सकती है। और एक बात यहाँ पे निकल कर आई है सामने, जिले समेत सूबे के अन्य 16 जिलों में इस संबंध में अल्टीमेटम दिया गया है। बोर्ड के निर्देश के बाद जिला स्तर पर स्कूलों द्वारा की गई लापरवाही सामने आई है। और यह जो है बिहार बोर्ड का कह सकते हैं कि यह जो है बिहार बोर्ड की लापरवाही नहीं है, जबकि यह जो है स्कूल के द्वारा लापरवाही बरती गई है। इसका जिम्मेदार बिहार बोर्ड नहीं बल्कि विद्यालय को, हाई स्कूल को माना गया है। और यहाँ पे प्रैक्टिकल परीक्षा के नाम पर हो रही खाना पूर्ति की कलाई भी खुली है। और यहाँ पर जो आप सभी लोगों ने प्रैक्टिकल परीक्षा के नाम पर बहुत सारे जो बच्चे होते हैं वो शिक्षक को कुछ न कुछ देने का काम करते हैं और उन सभी बात भी आज सामने आई है, सोशल मीडिया के सामने आई है। मैट्रिक परीक्षा में शामिल सभी परीक्षार्थियों का स्कूल स्तर पर साइंस में इंटरनेशनल असेसमेंट होना था। वहां सोशल साइंस में लिटरेसी एक्टिविटी और प्रोजेक्ट वर्क के आधार पर अंक देना था। इन दोनों विषय में, इन दोनों विषय के प्रैक्टिकल अंक को स्कूल की ओर से बोर्ड को भेजा जाना था।
मैंने आपको पहले भी बताया कि जो प्रैक्टिकल का एग्ज़ाम होता है विज्ञान और सामाजिक विज्ञान का होता है, और विज्ञान और सामाजिक विज्ञान का जो परीक्षा होता है वो प्रैक्टिकल तरीके से, कभी मौखिक तरीके से और लिखित तरीके से दोनों होता है। लेकिन यहाँ पे कहा गया है कि ये सब जो प्रोजेक्ट वर्क होते हैं ये बच्चों के लिए होते हैं, लेकिन यहाँ पर किया नहीं गया है। और बोर्ड ने ऐसे स्कूल की सूची भेजी है जहाँ से परीक्षार्थियों अंक नहीं भेजा गया है। बोर्ड ने कहा कि बिना प्रैक्टिकल के अंक के छात्रों के matric result को जारी नहीं किया जा सकता। जैसा कि आप सभी जानते हैं, मैट्रिक का जो रिजल्ट निकलता है उसमें प्रैक्टिकल के अंक भी शामिल होते हैं, यानी कि जो बिहार बोर्ड की तरफ से परीक्षा लिया जाता है साइंस और सोशल साइंस का, वो 80-80 नंबर का ही होता है और 20 नंबर का आपके स्कूल में ही परीक्षा लिया जाता है जो प्रैक्टिकल एग्जाम कहलाता है। तो जब तक कि प्रैक्टिकल एग्जाम का नंबर वहां पर नहीं भेजा जाएगा, जब तक आप समझ सकते हैं कि रिजल्ट कैसे निकल सकता है। तो वहीं यहाँ पर लिखा गया है कि बोर्ड ने कहा है कि बिना प्रैक्टिकल के अंक के छात्रों के matric result जारी नहीं किया जा सकता। तो आज शाम पाँच बजे तक नहीं भेजी रिपोर्ट तो रिजल्ट होगा लंबित। यानी कहा गया कि अंदाज लगाया गया कि आज शाम पाँच बजे तक विद्यालय के द्वारा जो है प्रैक्टिकल का अंक भेज दिया जाएगा। अगर नहीं भेजा जाता है तो ऐसी स्थिति में लंबित हो सकता है बिहार बोर्ड मैट्रिक का रिजल्ट। तो बोर्ड के परीक्षा नियंत्रक के डीईओ को गुरुवार की शाम पाँच बजे इन स्कूलों के बच्चों के प्रैक्टिकल अंक को भेजने का निर्देश दिया है। आज जो है गुरुवार है और आज शाम तक, आज शाम तक जो है सभी विद्यालयों के प्रधानाध्यापक को अंक भेजने का निर्देश दिया गया है। तो अगर आज प्रैक्टिकल का अंक भेजा जाता है तो रिजल्ट बहुत ही जल्द आ जाएगा, और अगर लेट होती है तो आपके रिजल्ट में साफ बात है कि आपके रिजल्ट में भी लेट हो जाएगी। तो आपने इस न्यूज़ को देखा, तो अगर ये video अच्छी लगी हो तो इसे like kariyega, अपने मित्रों के पास शेयर कर दीजिएगा तथा चैनल पे पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर साथ में बेल आइकन को प्रेस कर लीजिएगा ताकि इसी प्रकार का video आपको मिलता रहे। और मैं आपको बता दूं कि इस चैनल पर मैट्रिक, पॉलिटेक्निक, आईटीआई और इंटर की तैयारी भी अनुभवी शिक्षकों के द्वारा कराया जाता है, अतः इस चैनल को आप अवश्य ही सब्सक्राइब कर लें। चलिए मिलेंगे अगले video के साथ, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।